दोस्तों, अगर आप एक Windows के यूजर हैं तो आज मैं आपके लिए तीन ऐसी यूटिलिटी लेके आया हूं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है और हर एक यूटिलिटी अपने आप में यूनिक है और सबसे खास बात एब्सोल्युटली फ्री है। इसके लिए आपको कोई पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की TechnoBaazi शुरू करते हैं। दोस्तों, वीपीएन के बारे में तो सबको पता ही होगा, जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूं कि वीपीएन एक ऐसा टूलकिट होता है जो इंटरनेट के ऊपर आपकी आइडेंटिटी को सेफ रखता है, डेटा को इनक्रिप्ट कर देता है और यहां तक कि आपकी जियोग्राफिकल लोकेशन जो है उसको भी आप छुपा सकते हैं। तो कुल मिला के वीपीएन सर्विस एक ऐसी सर्विस होती है जिससे आप इंटरनेट के ऊपर अपनी आइडेंटिटी को सेफ रख सकते हैं। वीपीएन के बारे में सोचते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले आता है पेड सॉफ्टवेयर के बारे में, लेकिन अगर आप TechnoBaazi के वीडियोस रेगुलर देखते हैं तो आपको ये पता ही होगा कि मैं अपने इस चैनल के ऊपर मोस्टली उन्हीं टूल्स किट के बारे में बात करता हूं जो कि एब्सोल्युटली फ्री होते हैं। तो फ्री वीपीएन को अपने सिस्टम में कॉन्फ़िगर करने के लिए सबसे पहले आपको आपका क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और यहां पर आपको सर्च करना है वीपीएन बुक। ठीक है, पहला लिंक आता है आपको V P N book dot com का, इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, और इसके बाद आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन नजर आता है फ्री वीपीएन का, इस पर आपको क्लिक करना है। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है फ्री पीपीटीपी वीपीएन, हम यही वाला ऑप्शन चूज करेंगे। हम यहाँ पर कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं करेंगे, हम हमारी Windows की सेटिंग के अंदर ही वीपीएन को कॉन्फ़िगर करेंगे। ठीक है, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग-अलग कंट्रीज के सर्वर की लिस्ट नजर आती है और यहाँ पर आपको नजर आता है एक यूजर नेम और एक पासवर्ड। ओके, तो ये हमको हमारे सिस्टम के अंदर कॉन्फ़िगर करना होगा। Windows 10 और Windows 11 के अंदर आप ये कर सकते हैं। तो आपको करना क्या होगा, सिस्टम की सेटिंग ओपन करनी है आपको। राइट क्लिक करते हैं, हम सेटिंग्स के अंदर आते हैं, इसके बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट ऑप्शन, और इसके बाद हमको ऑप्शन मिलेगा वीपीएन का, क्लिक करना है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को इस तरह से कर देता हूँ। ओके, अब देखिए यहाँ पर आया है वीपीएन कनेक्शन, हम यहाँ पर करेंगे ऐड वीपीएन। ओके, यहाँ पर हमको कनेक्शन का नाम देना है, तो मैं कनेक्शन का नाम देता हूँ वीपीएन बुक। ओके, इसके बाद सर्वर नेम हमको देना है। तो ये जो लिस्ट आ रही है दोस्तों, इनमें से कोई सा भी सर्वर आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जर्मनी का सर्वर चूज कर लेता हूँ। ठीक है, तो हम करेंगे इस वाले एड्रेस को कॉपी और यहाँ पर सर्वर नेम के अंदर इसे कर देते हैं हम पेस्ट। ठीक है, इसके बाद type of sign in info, ये हमें यूजर नेम पासवर्ड रहने देना है। और इसके बाद यूजर नेम जो है दोस्तों, ये है हमारा user name VPN book, copy करना है और पेस्ट करना है। इसके बाद पासवर्ड, पासवर्ड यहाँ से कॉपी पेस्ट नहीं होगा तो आपको मैनुअली टाइप करना होगा। तो मैनुअली हम टाइप करेंगे two K seven K five V C. Okay, और सिंपल इसके बाद remember my sign in info पर आपको टिक रहने देना है और सेव पे क्लिक करना है। ये हमारा वीपीएन कॉन्फ़िगर हो चुका है। और इसके बाद जब भी आपको अपना वीपीएन यूज करना हो तो आप डायरेक्ट यहाँ से भी कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर नीचे जो सिस्टम पर आइकन्स हैं इनके ऊपर क्लिक करना है आपको, किसी भी आइकन के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है वीपीएन का, क्लिक कीजिए, वीपीएन बुक पे क्लिक कीजिए और कनेक्ट पे क्लिक कीजिए।
इसके बाद वीपीएन बुक के सर्वर से आपका यूजर नेम पासवर्ड वेरीफाई होने लग जाता है। सब कुछ सही हुआ तो यहाँ पर आपको कनेक्शन का सॉरी कनेक्टेड का मैसेज आ जाएगा। और वीपीएन बुक कनेक्ट होने के बाद जहाँ पर आपका इंटरनेट का आइकन है वहाँ पर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको एक वीपीएन बुक का एक छोटा सा अलग आइकन नजर आएगा, ठीक है। इससे आप ये पता कर सकते हैं कि आपका जो सिस्टम है अभी फिलहाल वीपीएन के ऊपर चल रहा है। और जब आपका काम कंप्लीट हो जाए तो सिंपल आपको यहाँ से इसे डिस्कनेक्ट कर देना है, सिंपल। दोस्तों, जब से मैंने मेरे इस सिस्टम के अंदर Windows 10 को हटा करके Windows 11 इंस्टॉल की है, तब से बाकी चीज़ें तो परफेक्ट चल रही है, लेकिन यार साउंड के अंदर मुझे वो मज़ा नहीं आ रहा है जो Windows 10 में आता था, क्योंकि वॉल्यूम जो बूस्ट मिलता है वो भी इतना नहीं मिल रहा जो Windows 10 में मिलता था, और साउंड की क्वालिटी भी मुझे इतनी अच्छी नहीं मिल रही है। तो ऐसी प्रॉब्लम अगर आप लोगों को भी फेस करनी पड़ रही है ना, तो इसके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त फ्री टूल अवेलेबल है। अब देखिए, वीएलसी के अंदर वॉल्यूम को 200% तक बूस्ट कर लेना कोई सॉल्यूशन नहीं होता, उससे वॉल्यूम बूस्ट तो हो जाती है लेकिन वो क्वालिटी हमें नहीं मिल पाती है, ठीक है। तो इसका एक बेस्ट सॉल्यूशन है एफ एक्स साउंड। तो इसके लिए आपको गूगल सर्च करना होगा एफ एक्स साउंड। पहली वेबसाइट आ जाती है F x sound dot com, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपल डाउनलोड फॉर Windows, इस पर क्लिक कीजिए और एफ एक्स साउंड को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। बहुत ही छोटा है, 46.1 एमबी के आसपास का ये टूल है। डाउनलोड करने के बाद अपने सिस्टम के अंदर आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। डेस्कटॉप के ऊपर एफ एक्स साउंड का एक शॉर्टकट बन जाएगा, आपको ओपन करना है और यहाँ पर आपको अलग-अलग प्रीसेट्स देखने को मिल जाते हैं। जैसा आप एनवायरनमेंट चाहते हैं वैसा आप यहाँ पर प्रीसेट चूज कर सकते हैं। अगर आप मूवी देख रहे हैं तो यहाँ पर आपको मूवी वाला प्रीसेट मिल जाता है, जिससे आपका मूवी एक्सपीरियंस काफी यूनिक हो जाता है। प्रीसेट्स के साथ साथ आप इस इक्वलाइजर को मैनुअली भी ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो डायरेक्ट इस बार से अप डाउन कर सकते हैं इक्वलाइजर को, और यहाँ पर क्लैरिटी है, एम्बियंस है, सराउंड साउंड है, डायनामिक बूस्ट है, बेस बूस्ट है, काफ़ी सारे अलग-अलग ऑप्शन दिए हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इन्हें मॉडिफाई कर सकते हैं और ऐसा साउंड एक्सपीरियंस कर सकते हैं जो आपने पहले कभी नहीं किया होगा। दोस्तों, जब भी हम कोई भी चीज़ इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं तो मोस्टली हम ब्राउजर के थ्रू ही डाउनलोड करते हैं। अगर आप मोजिला का इस्तेमाल करते हैं तो मोजिला के थ्रू डाउनलोड करते हैं, क्रोम के इस्तेमाल करते हैं तो क्रोम के थ्रू डाउनलोड करते हैं। लेकिन ब्राउजर से डाउनलोड करने पर हमारे इंटरनेट की जो कैपेसिटी है वो फुल स्पीड के अंदर डाउनलोड हमें नहीं दे पाते हैं। तो इसके लिए मोस्टली लोगों को मैंने इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर यानी कि आईडीएम को यूज़ करते हुए देखा है। अब आईडीएम है एक पेड सॉफ्टवेयर और पैसे ना देने पड़े इसके लिए लोग इसका क्रैक वर्जन ढूंढने लग जाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसका फ्री अल्टरनेटिव भी मौजूद है जिसका नाम है फ्री डाउनलोड मैनेजर। एफडीएम को डाउनलोड करने के लिए सिंपल है, आपको आपके आना है गूगल के ऊपर और सर्च करना होगा एफडीएम या फिर फ्री डाउनलोड मैनेजर। पहली वेबसाइट आपको मिलेगी free download manager dot O R G, इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें ध्यान देने वाली बात सिर्फ एक ही है कि जिस ब्राउजर का आप इस्तेमाल करते हैं, 32 बिट का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको एफडीएम भी 32 बिट का ही यूज करना है, और अगर आप ब्राउजर 64 बिट का यूज करते हैं तो आपको एफडीएम भी 64 बिट का यूज करना है। ध्यान रखना, मैंने यहाँ पर ब्राउजर की बात की है 32 बिट 64 बिट की, Windows की बात नहीं की है।
64 बिट के Windows के अंदर आप 32 बिट का ब्राउजर यूज कर सकते हैं, इसके लिए ये आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको आना है डाउनलोड फॉर अदर प्लेटफॉर्म पर, इस पर आपको क्लिक करना है और देखिए 64 बिट का ब्राउजर का यूज कर रहे हैं तो 64 बिट का डाउनलोड करना है और 32 बिट का यूज कर रहे हैं तो 32 बिट का डाउनलोड करना है। तो क्लिक करना है आपको और इसके बाद आपके ब्राउजर के अंदर ये डाउनलोड होने लग जाता है। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद सिस्टम के अंदर आपको इसे इंस्टॉल करना होगा। और अभी आप देख सकते हैं ब्राउजर से जो हमें स्पीड मिल रही है वो तकरीबन 500 केबीपीएस की डाउनलोड स्पीड हमें मिल रही है। अब हम चेक करते हैं एफडीएम से क्या स्पीड मिलती है। इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाने के बाद आपको इसके ब्राउजर का एक्सटेंशन आपके ब्राउजर के अंदर इंस्टॉल करना होगा, काफी इंपॉर्टेंट काम है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको जो तीन बार नजर आ रही है सेटिंग्स की बार, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन नजर आएगा प्रेफरेंस का, इस पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक। और इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। जो भी ब्राउजर आप यूज करते हैं क्रोम या मोजिला, तो उसका एक्सटेंशन के लिए सिंपल आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। एक्सटेंशन का वेब पेज ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको इसे करना है ऐड टू क्रोम, ओके, और यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन, दैट्स इट. अब ये आपका एक्सटेंशन क्रोम ब्राउजर के अंदर ऐड हो गया है। और इसके बाद जो भी चीज आपको डाउनलोड करनी है, सिंपल आप जिस तरीके से डाउनलोड करते हैं वैसे आपको डाउनलोड करना है। एफडीएम ऑटोमेटिक फैच कर लेगा आपके डाउनलोड को और डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए जहां पर पहले हमारी डाउनलोड स्पीड 500 केबीपीएस आ रही थी, अब आप यहां पर देख सकते हैं स्पीड हमारी 5 एमबीपीएस तक की आ रही है। दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियोस देखते रहने के लिए don't forget to subscribe TechnoBaazi और वीडियो को लाइक कर देना। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।